हाई अबरिवन, आइम डॉक्टर कशीका जिन, मैं साइकलोजिस्ट हूँ, लाइफ कोच हूँ, मेरे टांटिस करते हूँ, मेले बारे में और जानने के लिए आप मेरी वेबसाइट बज़र कर सकते हैं, देश भर में लॉक्टाउन है, कोरूना वाइरस का गहर है, सब लोग तरह से हैं लेकिन क्या हम ऐसे में कुछ बहुत अच्छा कर सकते हैं? यस, कर सकते हूं हम घर में रहकर हम अपनी हैपिनेश को अन्लॉक कर सकते हैं. देखिए भाई, गदाबस्था एक ऐसा समय है है जहां कि आप एग श्रीर में दूआत्माएं रहती हैं, साथ में सोते हैं हस्ते हैं मस्कुराते हैं हार emotion को साथ में महसूस कर से हैं Abhi Magnu तो आप सबको याद ही होगा और अब तो science भी मनती है कि MaIC budgeting करती है जो भी सोच भी है जो भी जो भी आदते होती है उसका direct and indirect effect उसके बच्चेफ़ पर पड़ता ही है तो अब क्योंब हम इस period को ऐसा शांदार यादगार पीरेड बना दे जो हमें जिंदगी भरियात रही तो कैसे कर सकते हम अपनी हाफिनेस को अनलॉक सुछिए सबसे पहले सोचिए कि ये टाइम आपके लिए ब्लेसिंग है क्योंकि इस अवस्ता में हम क्या चाहते हैं कि हमारा परिवार हमारे पती हम हमारा ख्याल रखें तो देखिए सब लोगों के पास भरपूर समय है आपका ख्याल रखने के लिए शुद हवा है मैं अभी न्यूस में सुन रही थी कि पंजाब की जालंदर से हमाले की पाहलियां देखने लगी है तो देखिए वातवरण इतना शुद है घर का शुद ब हो इस टाइम का भरपूर आनद लो साथ में जब आपके परिवार बैठेगा और आप खुश रहेगी तो आपके अंदर आपके अंदर आपके अंदर आपके अंदर नाम क्यामिकल रिलीस होगा और इससे आप बहुत बहुत अच्छा मैसूस करेंगी दूसरा इस टाइम आपके अंदर डोबामीन, सरटेनिल रिलीस होगा इस टाइम कुछ अच्छी आदब एपना हो प्रिगनेंसी में हम सबको यह रहता है कि हम अपना वेट मैनेजमेंट कैसा करें कि जैन्मिन वेट है उतना ही बढ़े तो आप अच्छी आदब अपना हो अपना खाना बहुत हीरे चबा चबा कर खाओ, पानी को घूद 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 भर कर पीओ, इससे आपका एकसस में जो वेट है वो नहीं बढ़ेगा, साथी साथ आप एक करवट बाएं और करवट लेकर सोने की आदब चालिए, प्रिगनेंसी में बाएं और करवट लेकर सोने का बहुत ही महत क्योंकि इससे आपकी पीठ का जो दर्भ है, वो कम होता है, जो आपको खटी डगा रहे, बिजए नहीं होती है, उससे वो भी कम हो जाती है, और आपको नीद बहुत अच्छी आती है, और आप हर तरीके से बहुत बहुत अच्छा महिसूस करते हैं, जब आप बाएं और कर करकर आप अपने आपको खुश हर सकते हैं, किसी भी तरीके से चाहिए अपना फेरिट खाना बनाए है या तयार हूए, कैसे भी अपने आपको पांपर कीज़े, मजाएगा आपको इस तीरा बहुत बहुत मजाएगा, तीसरा, आप इस वत आपे सुना होगा कि मदर का जो राइट समय है, वो यही समय है, तो इस वत आपको क्या करना है, बिल्कुल ऐसे कलतना करनी है, कि आपका बेवी आप उसे महसूस कर पा रहे हैं, और आप उसे कोई विरच्छी किताब, जैसे की पंचसंत्र की कहानिया हैं, तेनाली राम की हैं, अग्बर बीर्विल की हैं, या रामायन हैं, आजकल तो सब बहुत ही सिंबल फार्म हैं, वो सब आप उने बच्चे को किससे कहानिया सुनाएं, और अपना सीधा हाथ अपने पेपर ऐसे रखें, और उन एहसासों को महसूस करें, जो बच्चा आपकी सुनेगा, और उसके बाद आपको रिस्पॉ कर रहा है, जो भी आप अच्छी आदते अपने बच्चे में डालना चाहती हैं, वो सब उसको सुनाएं, जाहे वो कोई अच्छा संवीत हो, या कुछ भी आप उसे सिखाना चाहती हैं, और उस सुगत अनुभव को जो आप महसूस करें, उन सब को no down करें, ये ऐसी golden memories होंग आप डांस कर सकती है, या कुछ भी किसी बी तरीकी का शॉप फूरा कर सकती है, इन सब से क्या होगा कि आपके साथ साथ आपका बच्चा भी उस सब से का हो, क्योंकि जो जो टीचर करेगी, वैसा वैसा उसका student follow करेगा, तो आपका student जो आपके अभी अंदर ही है, तो आप जो भी इस ताइम अपनी होबी को या किसी भी चीज को टाइम देंगी, उस सब अच्छी चीजे आपके बच्चे के अंदर जाएंगी, तो भरबूर आनंद लेजे इस मौके का। नेक्स्ट मैं आपको कुछ ऐसी इजी एकसरसाइज बताने जा रही हूँ जिससे कि आप बहुत बहुत ही जाता रिलाक्स रहेंगी, तो चलिए देखते हैं उनका डेमो, आपको जीप रिलाक्सिशन देगी, या करना है आराम से सुख आसर में, यानि की नॉमल पांधिमार कर बैट चाहिए, और अपना लफ हेंड अपने चैस्ट की सेंटर पे रखना है, और राइट हेंड आपको अपनी पेट पर रखना है, और सर्फ आपको ऐसी कलिपना करनी हैं, आप और आपकी अंदर आपका नट荷ट ज़राती मुस्कुरा रहे हैं, और जब आपका तो खिल खिलाकर मुस्कुराते हैं, तो आपका पेट ऐसे बाहर की ओर बोलता है, और जब आप धी मिती में मुस्कुराते हैं, तो यही पेट अंदर की ओर वापस दवा जाता है, सर्फ इसी कल्पना के साथ, कि आप और आपका बच्चा पूरी तरह से स्वस्थ हैं, और हस पांच मिनट तक बस आपको अपनी सांसों पर ध्यार लगाना है, तो चलिए, देखते हैं, बिल्कुल इस तरह से, यह आपको इतना डीप रिलाक्सेशन देगा, आपके चेहरे पर मुस्कुराहत लाकर देगा, आपको अपनी इम्यून सस्टम को स्ट्रॉंग करने के लिए क्योंकि इस टाइम आपको बहुत अच्छी इम्यूनिटी की जौरत है, आपको इस विल्का से एक्रसाइस करने है, इस तरह से आपको लेट रहना है, और लेटनी के बाद, सिम्ऽ्प्री अपने बुलों-बैरों को इस तरह से उचाना है, और इस तरह से ढीरे फीले, अपन और जितना आप अराम से उठा सेके उपर उठाना है और बहुत धीले धीले अपनी बैक को नेचे लगते चाएंड रिलाक्स आप बहुत रिलाक्स मेसूर्स करेंगी आपका इम्योन सिस्टम भी बहुत जादा स्ट्रॉग होगा साथे साथ आप योगा और बहुत सारे पोश्टस करते ही होगी लेकिन मैं आपको एक और एक्षेक्टिव एक्सराइज बताने जा रही हूँ आपको पहले अपने राइट लेक को इस सरह से बिल्कुल स्ट्रेट सबाव लेना है और अपने लेट लेक को अपनी थाई से इस सर जाहा से हैं पर च्पता करें। और फिर बहुत धीरे-धीर आपको आखी घ्योर पेंट होना है जूआ हों, आपको बहुत फाइदा देगी, आपको रिलाइक्स रहने में मदब करेगी, आपको एनिजिटिक रखेगी, सेम आपको दूसरे लेक्स से भी रिपीट करना है, तो इसको करिए और रिलाइक्स रहे, आप अपने बच्चे के लिए तौफा खरीदने इस वक्त बाहर नहीं जा सकती है, लेकिन घर से ही आप एक बहुत ही अच्छा डेसिजिन दे सकती है, आप बच्चे को शांदार तौफा देने के लिए आप लाइफ से उसके लिए पैकेज खरीदिये, ताकि आप उसके लिए एक संचीवनी पूटी जीवन में सहेच कर रख सकें, इश्वर ना करें कभी उसके जरूत पढ़े, लेकिन कभी अगर जरूत पढ़ गई, तो ऐसा मानी कि इश्वर धर्ती पर आकर आपके बच्ची की साहरता कर देगा, तो उसको भी लाइफ से पाकेज खरीद कर तौफा दीजे, वाइग्यास को यूज करकर, खुश रहिए अपने बच्चे का ख्याल रखिए, इश्वर आपको बहुत अच्चा स्वास दे, God bless you